नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. होगा इजराइल दुनिया का खूंखार आतंकवादी राष्ट्र, होंगे बेंजामिन नेतन्याहू आतंकवादी लोकतंत्र के मसीहा, पहुंचते होंगे दुनिया के बड़े-बड़े राष्ट्राध्यक्ष तेल अवीव और जेरूसलेम। लेकिन 20 साल की एक लड़की ने इजरायली लोकतंत्र को नंगा कर डाला है और वो 20 साल की लड़की कोई हथियारबंद लड़ाका नहीं है, किसी राष्ट्रवादी आतंक की घिनौनी चालों का चेहरा भी नहीं है और ना ही वो हथियारों के सौदागर मुल्कों की कोई क्रूर दलाल है। लेकिन फिर भी इजराइल 20 साल की उस लड़की से थर-थर कांप रहा है। उस लड़की का नाम है ग्रेटा थनबर्ग। आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे। आपको याद होगा कि ग्रेटा ने पिछले दिनों गाजा के समर्थन में सोशल मीडिया पर कई पोस्ट किए थे। उन्होंने साफ-साफ लिखा था कि आज हम फलस्तीन और गाजा के साथ एकजुटता दिखाते हुए हड़ताल कर रहे हैं। दुनिया को फलस्तीनियों और प्रभावित सभी नागरिकों के लिए तत्काल युद्ध विराम, न्याय और स्वतंत्रता के लिए बोलने और अपील करने की जरूरत है। उन्होंने इस ट्वीट के साथ एक तस्वीर भी पोस्ट की थी जिसमें वो कुछ स्कूली बच्चों के साथ खड़ी हैं। ग्रेटा के हाथ में एक पोस्टर है जिस पर लिखा है, मैं गाजा के साथ खड़ी हूं। दूसरे पोस्टर पर लिखा है एक बच्ची के, ये यहूदी फलस्तीन के साथ खड़ी है, वो बच्ची यहूदी है। तीसरे पर लिखा है फलस्तीन को आजाद करो और चौथे पर फलस्तीन के झंडे के साथ लिखा है क्लाइमेट जस्टिस नाउ। इतना ही नहीं, ग्रेटा थनबर्ग ने गाजा में इजराइल की सैन्य कार्रवाई को एक नरसंहार बताया था। इसको लेकर आम इजरायली और सरकार बेहद नाराज हो गई, लेकिन इसकी इतनी तीखी प्रतिक्रिया होगी यह किसी ने नहीं सोचा था। लेकिन उनकी पोस्ट के केवल 10 दिन बाद इजराइल की एजुकेशन मिनिस्ट्री ने स्वीडन की विश्वविख्यात क्लाइमेट एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग का चैप्टर स्कूल के सिलेबस से हटाने का फैसला कर डाला। केवल भारत में ही नहीं बदलते हैं सिलेबस, इजराइल वाले भी बदलते हैं, या हो सकता है हम लोगों ने उधर ही से सीखा हो। इजराइल की एजुकेशन मिनिस्ट्री ने इस फैसले का ऐलान करते हुए कहा कि हमास आतंकी संगठन है, उसने हमारे 1400 नागरिकों की हत्या की है, इनमें बच्चे और महिलाएं और बुजुर्ग शामिल हैं। उसने 200 लोगों को बंधक बनाकर रखा है। अब अगर ग्रेटा उसका समर्थन करती हैं तो यह शिक्षा और नैतिकता के हिसाब से गलत है और वो इस लिहाज से इजरायली स्टूडेंट्स की रोल मॉडल नहीं हो सकती। कमाल की बात तो यह है कि अपने बच्चों को लगभग 7 साल तक ग्रेटा थनबर्ग के बारे में पढ़ाने के बाद इजराइल बोल रहा है कि हम जलवायु को लेकर भी उनके काम को कुछ खास नहीं मानते, ऐसे ही है।
एजुकेशन मिनिस्ट्री के बयान में कहा गया है कि हमने ग्रेटा के क्लाइमेट से जुड़े कामों का समर्थन किया, यह बात सच है, लेकिन अब उन्होंने जो किया है उससे इस काम पर भी गलत असर पड़ेगा। लोग अब गंभीरता से सोचेंगे कि उनका काम किस स्तर का है। अब हम उन्हें क्लाइमेट चेंज के मामले में भी रोल मॉडल मानने को तैयार नहीं है। सोचिए क्या मजे की बात है। उसकी दलील है कि ग्रेटा के अलावा भी पर्यावरण के क्षेत्र में काम करने वाले और भी कई लोग हैं। अब सवाल है कि उनके बारे में पढ़ाने से किसने रोका? और इजराइल यह कहना चाहता है कि 1400 लोगों को मार देना गलत है, लेकिन इसके जवाब में 6000 से ज्यादा लोगों को मार देना, जिनमें से कोई 1500 से ज्यादा औरतें और बच्चे हैं, सही है। यह अपने आप में बहुत ही सतही किस्म की दलील है, चीप। दरअसल इजराइल की चिढ़ की वजह है ग्रेटा थनबर्ग के उठाए हुए मानवता के बुनियादी प्रश्न। उन्होंने कहा था कि दुनिया को एकजुट होकर और फौरन सीज फायर की मांग करनी चाहिए, फलस्तीनियों को इंसाफ और आजादी दोनों मिलनी चाहिए। उन्होंने इसके साथ ही फलस्तीन के समर्थन में और इजराइल के विरोध में एक ऑनलाइन सिग्नेचर कैंपेन भी चलाया था, हस्ताक्षर अभियान। और इजराइल की ताकत देखिए, वो 20 साल की इस लड़की के लिखने पढ़ने बोलने से ताश के पत्ते की तरह हिलने लग गया। ग्रेटा थनबर्ग दुनिया भर में मजदूरों, किसानों, महिलाओं और शोषितों के लिए मुखरता से आवाज उठाती रही हैं। कोई पहली बार नहीं उठाया। 3 साल पहले जब भारत में किसान आंदोलन हुआ था तब भी ग्रेटा थनबर्ग ने आवाज उठाई थी और इसको लेकर बहुत विवाद हुआ था भारत में। उन्होंने एक टूल किट शेयर किया था। दिल्ली पुलिस ने इस टूल किट को शेयर करने वालों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर डाली थी। ग्रेटा थनबर्ग ने इसका भी विरोध किया था। आपको बता दें कि क्लाइमेट एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग का जन्म 3 जनवरी 2003 को स्वीडन के स्टॉकहोम में हुआ था। उनकी मां मालेना एमान एक ओपेरा सिंगर है, जबकि पिता स्वांते थनबर्ग एक्टर। ग्रेटा के दादा एस अरहेनियस वैज्ञानिक थे, बड़े मशहूर। उन्होंने ग्रीन हाउस इफेक्ट पर एक मॉडल दिया था और इसके लिए उन्हें 1903 में, मतलब 120 साल पहले, केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला था। ग्रेटा की आवाज की पहुंच और असर का अंदाजा इसी से लगाइए कि पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने उन्हें कई बार अपना निशाना बनाया। सोच लीजिए, 15 साल की बच्ची से अमेरिका का राष्ट्रपति होड़ ले रहा था, एक बार नहीं कई बार। ग्रेटा 11 साल की उम्र से जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर काम कर रही है। जलवायु परिवर्तन की मुहिम के लिए ग्रेटा ने स्वीडन की संसद के बाहर हर शुक्रवार को प्रदर्शन करना शुरू किया था। उनके इस हैशटैग फ्राइडे फॉर फ्यूचर के साथ दुनिया के कई देश बाद में जुड़े।
इससे प्रभावित होकर दुनिया भर के कई देशों के हजारों बच्चे ग्रेटा की तरह जलवायु परिवर्तन के खिलाफ आवाज उठाने लगे। 2019 में संयुक्त राष्ट्र में जलवायु परिवर्तन पर दिया गया उनका भाषण बहुत चर्चित हुआ था, आपने सुना होगा। इस भाषण में ग्रेटा ने दुनिया भर के नेताओं की आलोचना की थी। उनके भाषण के बाद 2019 के अंत में टाइम मैगजीन ने उन्हें पर्सन ऑफ द ईयर चुना था। इसलिए जब उन्होंने गाजा पट्टी में इजरायली आतंकवाद का विरोध किया तो उसे यह बात चुभ गई। उसने सुनियोजित तरीके से ग्रेटा थनबर्ग के खिलाफ एक जहरीला अभियान शुरू किया। लेकिन वो उनके असर का क्या करेगी, इजराइल क्या करेगा उनकी आवाज की पहुंच का? इजराइल की एक स्कॉलर एडम तेवा विडिन है, उन्होंने माना है कि ग्रेटा नामचीन हस्ती हैं, दुनिया भर में उनका प्रभाव है, लेकिन उनका कहना है कि अगर वो इस तरह से एक तरफा बात करेंगी तो ये इजरायली नागरिकों को नजरअंदाज करने वाली बात होगी। जो सैकड़ों लोग जिनका अपहरण हुआ है उनका क्या होगा? लेकिन इजराइल इस सवाल का जवाब देने को तैयार नहीं है कि वेस्ट बैंक से उसने जो सैकड़ों लोगों को उठाया है उनके साथ वो क्या करने वाला है। क्या ये अपहरण करने जैसा, बंधक बनाने जैसा नहीं है? क्या वो इस बात को मानता है? जरा सोच कर देखिए कि 20 साल, केवल 20 साल की ग्रेटा थनबर्ग की सोच को दबाने और उससे नेस्तनाबूद करने में इजराइल की सरकार लग गई, सामाजिक संगठन लग गए और इसके बाद सेना भी लग गई। इजरायली सेना के प्रवक्ता शारूस शालिकर तो यहां तक बोल गए कि मेरे विचार में जो कोई भी भविष्य में किसी भी तरह से ग्रेटा के साथ अपनी पहचान रखता है वो आतंक का समर्थक है। कल्पना कर सकते हैं इस घटियापन की, क्योंकि ग्रेटा गाजा के साथ एकजुटता दिखा रही है जबकि इजरायलियों के नरसंहार के बारे में एक शब्द भी नहीं बोल रही है। यह दर्शाता है कि वो वास्तव में फलस्तीनियों के पक्ष में नहीं, बल्कि वो इसकी आड़ में फलस्तीन, हमास और इस्लामिक जिहाद का समर्थन कर रही है। यह मानसिक दिवालियापन, इसका अंदाजा लगा सकते हैं। दुनिया भर में इस पर तीखी प्रतिक्रिया हुई। नतीजा, शाहरूज शालिकर को बाद में ग्रेटा पर अपनी टिप्पणी के लिए माफी मांगनी पड़ी। उन्होंने कहा कि मैंने गहरी पीड़ा में यह बात कही थी और मेरे शब्द मेरे व्यक्तिगत विचारों या इजरायली सेना के विचारों को प्रतिबिंबित नहीं करते हैं। क्या बात है, वो कह रहे हैं कि मेरी भी सोच ऐसी नहीं है। इसके बाद खुद ग्रेटा थनबर्ग ने भी एक बयान जारी किया और कहा कि हम निश्चित रूप से किसी भी प्रकार के भेदभाव के खिलाफ हैं और सभी रूपों और आकारों में यहूदी विरोधी भावना की निंदा करते हैं। इस पर समझौता नहीं किया जा सकता। लेकिन सवाल है कि क्या वाकई ग्रेटा थनबर्ग ने गाजा पट्टी को लेकर कोई ऐसी बात कह दी जिससे पूरा इजराइल 20 साल की लड़की के पीछे पड़ जाए? जरा सोच कर देखिएगा, ये लोकतंत्र है या शर्मनाक घटियापन। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।